नमस्ते बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में Anuchhed Lekhan पढ़ेंगे, जिसे हम पैराग्राफ राइटिंग भी कहते हैं। समय समय पर हमारे मन में अनेक भाव या विचार आते रहते हैं, जिनके बारे में हम अपने मित्रों से, माता-पिता या दादा-दादी से बातें करते हैं। तो उन्हीं विचारों को जब हम लिखते हैं तो उन्हें कहते हैं अनुच्छेद। तो आज हम जानेंगे कि अनुच्छेद कैसे लिखा जाता है। अनुच्छेद किसे कहते हैं? किसी एक भाव या विचार पर सोच समझकर लिखा गया लेख अनुच्छेद कहलाता है। अनुच्छेद और निबंध में क्या अंतर है? निबंध विस्तार से लिखा जाता है और अनुच्छेद संक्षिप्त में लिखा जाता है। किसी भी एक भाव या विचार पर जब हम एक छोटा सा लेख लिखते हैं तो उसे अनुच्छेद कहते हैं। अनुच्छेद कैसे लिखें? अनुच्छेद को प्रभावी बनाने के लिए क्या करना चाहिए? जिस विषय पर अनुच्छेद लिखना है उसके बारे में सोचिए। हमें जो भी विषय दिया गया है पहले हमें उसके बारे में सोचना होगा। अनुच्छेद में हमें कभी-कभी संकेत बिंदु भी दिए होते हैं, जिनकी सहायता से हम अनुच्छेद लिखते हैं। अपने विचारों को क्रम से लिखिए, हमें क्रमबद्ध लिखना होता है। अनुच्छेद को प्रभावशाली बनाने के लिए कहीं-कहीं प्रभावशाली शब्दों और मुहावरों का प्रयोग अच्छा माना जाता है। हम अनुच्छेद को प्रभावशाली बनाने के लिए उसमें मुहावरों का प्रयोग भी कर सकते हैं। वाक्य छोटे, सरल और स्पष्ट होने चाहिए। वाक्य संक्षिप्त होने चाहिए, सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए। अब अनुच्छेद का एक उदाहरण देखते हैं। जब मैं विज्ञान मेले में गया, साइंस फेयर में गया, यहाँ पर कुछ संकेत बिंदु दिए हुए हैं। विज्ञान शिक्षिका, दिल्ली, राष्ट्रपति भवन, आविष्कार, आश्चर्य, वैज्ञानिक। इन संकेत बिंदुओं की सहायता से हमें यहाँ पर एक अनुच्छेद लिखना है। Anuchhed Lekhan से बच्चों में कल्पना शक्ति का भी विकास होता है। वह अपनी कल्पना शक्ति से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। विज्ञान विषय की शिक्षिका ने जब हमें विज्ञान मेले में जाने की सूचना दी तो हम सभी खुशी से उछल पड़े। कक्षा से निकलकर हम सभी पंक्ति यानी कि लाइन बनाकर बस में बैठे और चल दिए। यह मेला दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के एक बड़े मैदान में लगा था।
वहाँ रोबोट को नमस्ते कहकर स्वागत करते हुए देखकर मैंने दांतों तले उंगली दबा ली। दांतों तले उंगली दबाना एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है आश्चर्यचकित होना। आगे बढ़ने पर हमने तरह तरह के आविष्कार देखे। पवन चक्की और क्रेन के अलावा सिर पर घूमने वाला छाता देखकर तो हमारे आश्चर्य का ठिकाना न रहा। बाद में हमें विज्ञान से संबंधित प्रदर्शनी भी दिखाई गई। प्रदर्शनी एग्जीबिशन जिसमें तरह तरह के मॉडल्स और बहुत सारे आविष्कार रखे गए थे। इस मेले को देखकर मुझे भी अपने अंदर एक वैज्ञानिक दिखाई देने लगा और मैंने मन ही मन प्रण किया कि मैं भी कुछ अलग करके दिखाऊँगा और विज्ञान को अपना दोस्त बनाऊँगा। तो इस तरह से आप अपनी कल्पना से कोई भी वाक्य बना सकते हैं संकेत बिंदुओं की सहायता से। अभ्यास कार्य स्वतंत्रता दिवस। संकेत बिंदु दिए हैं। आज़ादी, अंग्रेज़ों का शासन, अत्याचार, लड़ाई, 15 अगस्त उन्नीस प्रधानमंत्री, लाल किला, झंडा, भाषण, सरकारी। यहाँ पर हमें संकेत बिंदुओं की सहायता से स्वतंत्रता दिवस पर अनुच्छेद लिखना है। स्वतंत्रता का मतलब होता है आज़ादी। आप छोटे छोटे वाक्य लिख सकते हैं। हमारे देश पर कई वर्षों तक अंग्रेज़ों का शासन था। वे देशवासियों पर बहुत अत्याचार करते थे। सभी देशवासियों ने मिलकर आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी। अंत में 15 अगस्त उन्नीस को देश आज़ाद हो गया। तब से हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में इसे मनाते हैं। इस दिन प्रधानमंत्री लाल किले पर झंडा फहराते हैं और राष्ट्र को संबोधित करते हैं। जगह जगह पर कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इस दिन सरकारी अवकाश रहता है। हम सभी को मिलजुल कर स्वतंत्रता दिवस मनाना चाहिए। इस तरह से आप स्वतंत्रता दिवस पर अनुच्छेद लिख सकते हैं। अगला है दीपावली। इसके संकेत बिंदु दिए हैं। हिंदुओं का मुख्य त्योहार, कार्तिक मास, अमावस्या, भगवान राम, चौदह वर्ष वनवास, अयोध्या, दीप, खुशियाँ, घर, दुकान, बाज़ार सजाना, रोशनी, नए कपड़े, लक्ष्मी गणेश पूजा, मिठाइयाँ और पटाखे। तो यह आपको पता है, दीपावली हिंदुओं का प्रमुख त्योहार है। यह कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है। यह क्यों मनाया जाता है वह आपको लिखना है कि इस दिन भगवान श्री राम चौदह वर्ष के वनवास के बाद अयोध्या लौटे थे। उसी खुशी में अयोध्या वासियों ने दीप जलाए थे। घर, इस दिन घर, दुकान, बाज़ार सब सजाए जाते हैं। लोग नए कपड़े पहनते हैं। रात को लक्ष्मी गणेश जी का पूजन किया जाता है।
बच्चे मिठाइयाँ खाते हैं और पटाखे जलाते हैं तो यह एक हँसी खुशी का त्यौहार है। इस तरह से आप अपनी कल्पना से कुछ वाक्य लिख सकते हैं। तो बच्चों, अब आपको Anuchhed Lekhan लिखने का अभ्यास करना है। Bye bye.